नामांकन पत्रों की जांच के बाद अब बरेली के चुनाव मैदान से बसपा के हटने के चलते सियासी समीकरण पूरी तरह बदल गए हैं। नए समीकरणों में बीजेपी और सपा अब सीधी टक्कर की तैयारी में जुट गए हैं। फिलहाल बसपा के आधार वोट की भूमिका अहम मानी जा रही है। ऐसे में बीजेपी और सपा अब इस बड़े वोट बैंक को अपने पाले में करने के लिए एड़ी-चोटी का जोर लगाने में जुट गए हैं। नामांकन पत्रों की जांच में बसपा प्रत्याशी मास्टर छोटे लाल गंगवार की दावेदारी शनिवार को खत्म हुई गई। उनके अधूरे भरे नामांकन पत्र के चलते उन्हें मैदान से बाहर कर दिया गया है। अब बदले समीकरण के बीच एक लाख से ज्यादा बसपा के खांटी मतदाता बरेली लोकसभा के भविष्य में निर्णायक होंगे। बीजेपी ने आठ बार के सांसद रहे santosh gangwar की जगह chhatrapal gangwar पर भरोसा जताया है। हालांकि पार्टी में इसके बाद से अंदरूनी घमासान मचा है। वहीं कांग्रेस सपा गठबंधन से पूर्व सांसद praveen singh airan भाग्य आजमा रहे हैं। बसपा के मैदान से हटने के बाद मुस्लिम मतदाताओं की एकजुटता से भगवा खेमे में चिंता की लकीरें हैं। इसके साथ ही बीजेपी अब हिंदू मतों को एकजुट करने की पूरी कवायद में जुटी है। यहां बता दें कि पिछले लोकसभा चुनाव में बसपा के उमेश गौतम ने दस फीसदी मत हासिल किया था और उनके खाते में एक लाख से ज्यादा मत आए थे। इससे पहले साल दो हज़ार चौदह में बसपा के इस्लाम सबीर अंसारी ने एक लाख इक्यासी हजार और साल दो हज़ार नौ में अकबर अहमद डम्पी ने दो लाख से ज्यादा मत हासिल किए थे। इन आंकड़ों को देखते हुए इस बड़े वोट बैंक के रुझान को जीत हार का आधार भी माना जा सकता है। कुर्मी और मुस्लिम मतदाताओं की चाल से तय होने वाले परिणाम पर भी सियासी दलों की निगाह है। भले ही उन्नीस सौ नवासी से लगातार छह बार सांसद बनकर भाजपा के santosh gangwar ने इस सीट को भगवा गढ़ बनाने में भूमिका निभाई, मगर साल दो हज़ार नौ में कांग्रेस की टिकट पर praveen singh airan ने उन्हें पटखनी देकर बदले समीकरण का आभास कराया था। हालांकि साल दो हज़ार चौदह के बाद बीजेपी ने फिर वापसी कर ली, मगर अब जातीय समीकरण और मतों के ध्रुवीकरण को भी चुनाव में निर्णायक माना जा रहा है।